हलो फ्रेंट्स वेल्कम तो मेरीडियन ओसीज आज हम बात करेंगे यूके की रिसेंट अपडेट के बारे में जो कि बॉरिस जॉंसन ने अभी अनौन्स करी है और वो भी इंप्लेमेंट हो जाएगे 20th of February जिसका मतलब है कि 31st of January 2020 को ब्रेक्जित होने वाला है ब्रेक्जित की जैसी डेट्स अनाउंस होंगी इमिग्रेशन के अंदर बड़ी अपडेट्स आ रही है और सबसे बड़ी अपडेट यह है कि 20th of February को न्यू रूल्स इंप्लिमेंट हो जाएगे क्या रूल है आप नीचे हमने डिस्क्रिप्शन में UKVI जो इमिग्रेशन साइट गर्वर्मेंट ऑफ UK की उसका लिंक भी हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है नए जो अपडेट्स आए उसके बारे में यह डिस्क्रिप्शन है और 20th of February से ही इंप्लिमेंट हो जाएगा सबसे इपॉर्टन ची के बारे में डिस्कस करेंगे लेकिन सबसे इंपोर्टन चीज इसके अंदर यह है कि कोई भी इसके ओपर कैप नहीं है number of people anywhere from the world कोई उसके ओपर कैपिंग नहीं तो वह चीज़ सबसे इंपोर्टन रहे और यह है स्बसे स्पेसिफिकली साइन्टिस के लिए वह directly और इसके अंदर उनको जॉब वहां नहीं भी मिली और वह संटिस्ट की कैटेगरी के अंदर आते हैं तो वह लोग डिरेक्तली इमिग्रेट कर सकते हैं UK without any requirement of job यह बहुत major update है UK की और बहुत हमें इससे points मिल रहे हैं आगे देखने के लिए कि UK अपना immigration कितना light करने वाला है 20th of February 31st of January को Brexit और 20th February को सीधा यह announcement कि 20th February से यह implement हो जाएगा यह rule आगे आने वाली जो Boris Johnson की promises है उनको हम देखें तो UK के अंदर अगर आप education करने जा रहे हो तो आपको PR के ज्यादा chances है skilled immigration के ज्यादा chances है और point based immigration system जो है वो confirm आने वाला है by end of this year तो आप UK की अगर तैयारी कर रहे हैं तो सबसे better opportunity अभी है May intake अभी open है University of West London में उसके लिए applications आप कर सकते हैं applications करने के लिए application 01 at meridian.org पर आपको बेजनी है या फिर आप हमें toll free नंबर पर call भी कर सकते हैं ऐसी ही कुछ updates continue आपके पास आती रहेगी लेकिन उसके लिए bell icon जो है वो प्रेस करिए तकि आपको continuously notification डिरेक्ट आपको email पर मिले जैसे हमारी video upload होती है आपके पास सीधा notification आएगा तो आप check कर सकते हैं कि आपके benefit के लिए UK में अभी क्या updates है आने वाले 10 से 15 दिन में काफी major changes UK immigration में आने वाले तो वो सब जानने के लिए subscribe करें और bell icon जो फ्रेस करें thank you so much friends see you in the next video